लडाई समविधान को बचाने की थी Constitution को बचाने की थी जब इनोंने हमारा बैंक अकाउंट कैंसल किया जब चीफ मिनिस्टर्स को जेल में डाला पार्टियां तोड़ी मेरे माइंड में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाई आपने समविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है अदानी जी के आपने स्टॉक्स तो देखे होंगे देखें देखें हैं उस टॉक्स उनके तो बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है जनता अदानी जी को मोधी जी से डाइरेक्टली कोरेलेट कर रही है मोधी जी की हार होती है स्टॉक मारकेट कहता है भई आप मोधी जी गए तो अदानी जी गए इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है we are we we respect our alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion सारे स्टैटेजीज अगर यही मैं बोलूँगा फिर मोधी जी उशार हो जाएंगे इसलिए बड़ी सही बात बोली जहां तक आप हमारी मदद कर सकते थे उसी लेवल तक मदद की देखिए ये चुनाव इंडिया गट बंदन और कॉंग्रेस पार्टी सिर्फ एक राजनेतिक दल के खिलाफ नहीं लड़ी थी ये चुनाव हम पीजेपी एक राजनेतिक दल हिंदुस्तान के इंस्टिटूशन हिंदुस्तान का जो पूरा गवर्नेंस का स्ट्रक्चर है इंटेलिजन्स एजन्सीज सीबी आई, इडी ये सब आधी जुडिशरी इन सब के खिलाफ हम लड़े थे क्योंकि इन सब संस्थाओं को इन सब इंस्टिटूशन्स को नरेंद्र मोदी जी ने और अमित शाजी ने कैप्चर करा धमकाया डराया प्रेस की तो मैं बात करता रहता हूँ आपको मतलब काफी बार कहा है कि आपका भी रोल रहना चाहिए और उस रोल को काफी लोगों ने किया काफी लोगों ने खुल के किया, काफी लोगों ने छुप के किया और आपके emotions कहां थे हमें मालुम है लड़ाई समविधान को बचाने की थे Constitution को बचाने की थी और मैं आपको सच बताऊँ तो मेरे माइंड में था पहले से जब इन्हों ने हमारा bank account cancel किया जब chief ministers को जेल में डाला पार्टियां तोड़ी मेरे माइंड में था कि हिंदुस्तान की जनता अपने समविधान के लिए एक साथ खड़ी होके लड़ जाएगी और ये सच साबित हुआ मुझे में भरोसा था और मैं हिंदुस्तान की जनता से इंडिया गटबंदन के पार्टनर्स से कॉंग्रेस पार्टी के हमारे सब नेताओं और बबबर शेर कार्यकरताओं से दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ आपने सविधान को बचाने का पहला और सबसे बड़ा कदम ले लिया है कॉंग्रेस पार्टी ने इस चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी के सब नेताओं ने दो तीन चीजएं की सबसे पहले हमने इंडिया गटबंदन के partners की respect की उनकी जो wishes थी उनको हमने साथ लिया और आपने देखा होगा कि जहां भी गडबंदन लड़ा हम एक होके लड़े दूसरी बात Congress Party ने clarity से हिंदुस्तान को एक निया vision दे दिया है pro poor vision pro production vision हिंदुस्तान को इंडिया गडबंदन ने साफ दे दिया है यह जो हमारा performance हुआ है इंडिया गडबंदन का performance हुआ है इसके पीछे constitution जो reservation पर बीजेपी ने आकरमन किया गरीबी अदानी जी के आपने stocks तो देखे होंगे देखें देखें उस stocks उनके तो बड़ी interesting बात है जनता जनता अदानी जी को मोधी जी से directly correlate कर रही है मोधी जी की हार होती है stock market कहता है भाईया मोधी जी गए तो अदानी जी गए मतलब direct relationship है corruption की relationship है और देख ने नरेंदर मोधी जी को साफ कह दिया है की हम आपको नहीं चाते हैं and this is the main thing that this election has said the country has unanimously and clearly stated we do not want Mr. Narendra Modi and Mr. Amit Shah to be involved in the running of this country we do not like the way they have run this country we do not appreciate the way they have attacked the constitution we do not appreciate the way they have run this country for the last 10 years so that is a huge message to Mr. Narendra Modi I'd like to thank everybody who has participated in this election I am extremely proud of the people of India I am extremely proud of the people who have resisted this onslaught on the constitution और अंत में मैं आपको कह दूँ कि इसको बचाने का काम हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोगों ने किया है सबसे गरीब लोगों ने किया है मजदूरों ने किया है, किसानों ने किया है, गलेतों ने किया है आदिवासियों ने किया है, पिछडों ने किया है इन लोगों ने इस Constitution को बचाया है, इस Constitution ये Constitution देश की अवाज है, बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया, छुप रहे गए थे, मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग, सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस Constitution को बचाया, मैं उनका धन्यवाद करना चा आता हूं कि Congress Party आपके साथ खड़ी है, जो हमने आपको वाइदे किये थे, हम वो वाइदे आपके लिए पूरे करेंगे, जाती जनगरना, महलक्ष्मी, ये हमारे वाइदे हैं, धन्यवाद, शुक्रिया राउल जी, अभी तीन-चार सवाल सिर्फ हम लेंगे, एक मिनिट, एक मिनिट, शांत हो जाईए प्लीज, शांत हो जाईए प्लीज, शांत हो जाईए, एक मिनिट, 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 खर्गे जी और राहूल जी, आपके लिए, एक मिनिट, खर्गे जी और राहूल का चार पांच सवार लेंगे Sanjeev एक मिन्ट एक एक करके चिलाएगा मत प्लीज चिलाएगा मत हाँ Sanjeev Rahul जी Rahul जी Rahul जी although the NDA has emerged as you know they are getting the majority but some of its partners have been your partners in the past including the TDP and the Jdu so have you decided to sit in the opposition or there are chances of government formation by the India government we as we have said earlier we are going to have a meeting with our partners the India Alliance partners I believe that meeting is tomorrow and these questions will be raised there and they will be answered there we are we respect our alliance partners and we are not going to make statements in the press without asking them their opinion sir we are going to decide India India Gatbandhan की meeting है कल हमारा alliance decide करेगा बड़ी fine line है तो जो India Gatbandhan decide करेगा उस पे हम action लेंगे जाए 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 सर खरगे साभी आपसे पूछना चाहते थे कि यहाँ पे BJP में जश्न हो रहा है और उनके साब से NDA को मिजोरिटी मार्क से उपर मिला है तो NDA सरकार बना रही है तो यहाँ पे क्या आपको लगता है कि आपने का नेतिक अधार पे प्रधानमंती नरेंद मोदी को नहीं बने रहना चाहिए क्या आपको लगता है कि BJP में भी खेमे बंदी होगी इसको लेके और क्या खुद नरेंद मोदी को बात नहीं करेंगे और जो नए पार्टनर हमको जुडने वाले हैं उनसे भी किस तरीके से हम बात करके अपने को मिजॉर्टी बना सकते हैं वो देखेंगे सारे स्टैटेजीज अगर यहीं मैं बोलूँगा फिर मोदी जी हुशार हो जाएंगे राउल जी खरगे साब ने का कि हम जनादेश को सुईकार करते हैं जनादेश इंडिया गटबंधन के लिए क्या है विपक्ष में बैठने के लिए या सरकार बनाने की कोशिश करने के लिए और आप दोनों सीटों से जीते हैं बढ़ाई आप कौन सी सीट रखने वाले हैं नहीं सब दोनों सीटों से जीता हूँ और राइबरेली और वाइनार के जो वोटर्स हैं उनका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ अब डिसाइड करना है कौन सी सीट पे मैं रहूंगा थोड़ा पूछूंगा और फिर डिसाइड करूँगा दोनों सीटों में तो नहीं रह सकता हूँ बट अभी डिसाइड नहीं किया है राउल जी राउल जी भारत जोड़ो यात्रा के लिए जब आप निकले थे तब से लेके अब तक काफी लंबी यात्रा रही काफी बीच में उतार चड़ावा है अब सव कहा कड़ा आपने चुआ है 2009 में जब इसी तरह का मैंडेट आया था तो पार्टी के अंदर दो राय थी एक हम विपक्ष में रहें पार्टी मजबूत करें या सरकार के साथ जाए 2009 में 2009 में तो क्या बात करें 2009 में दोबारा जब वहुमत मिला था तब एक रही थी कि आप विपक्ष की पॉलिटिक्स करके पार्टी को मजबूत करें ऐसे कोई रही नहीं थी आपकी रॉग इंफिमिशन आप अब मैं पुछ रहा हूँ अब आपसे पुछ रहा हूँ दो दो चीज़ है दो चीज़ है यह जो मेंडेट मिला है आप अपोजीशन में रहके आप और पार्टी मजबूत करना चाहते हैं सरकार बनाना चाहते हैं आप चाहते क्या है नहीं देखिए हम एक कोईलिशन के भाग है ठीक है कॉंग्रेस पार्टी है बाकी पार्टीया है और उनके साथ अभी हमारा डिसकॉशन नहीं हुआ है हमने बया शांत हो जाएं हमने उनसे कहा था इंडिया पार्टनर से कहा था कि चुनाओ के बाद पांच तारी को हमारी मीटिंग होगी और उस मीटिंग में हम ये जो सवाल है इसको डिसाइड करेंगे तो सच मुच में इस सवाल का जवाब आज हमारे पास है नहीं कल होगा अमेठी में आपके लिए कहा गया कि राहूल गांदी ने अपने पीए को चुनाओ लाड़ा दिया अब उन्हीं किशोरी लाल शर्मा जी जो हैं वह चालिस साल से अमेठी में कॉंग्रेस पार्टी के लिए काम कर रहे हैं और उनका अमेठी की जनता के साथ रिष्टा है शायद बीजे पी के लोगों ये बात समझ नहीं आई थी कि किशोरी लाल शर्मा जी अमेठी से बहुत क्लोसली क्नेक्टिड व्यक्ति हैं और इसलिए उनकी जीत निश्चित थी और मैं उनको कंग्रेचुलेट करना चाहता हूँ कि अच्छी तरह वो जीते हैं और उनको बारे में ये कहना कि वो पीए हैं, स्टनों हैं, ये बिल्कुल गल्त है ये उफेंसिव है, ये नहीं कहना चाहिए राहुल राहुल जी मैं मोहित हूँ न्यूस निशन से आपने एक बात बोली जो मैं इसके जवाब देना चाहता हूँ, देखिए यूपी यूपी की जनता से मैं कहना चाहता हूँ आप से जादा political wisdom मतलब आपने कमाल करके दिखा दिया यूपी के जनता ने कमाल करके दिखा दिया नहीं ने, बहुत सारे states ने कमाल करके दिखाया, मगर यूपी ने हिंदुस्तान की राजनेती समझ कर, Constitution पर खत्रा समझ कर उत्तर प्रदेश ने Constitution की रक्षा की है और मैं सब states का धन्यवाद करना चाहता हूँ मगर उत्तर प्रदेश को मैं special कहना चाहता हूँ आपने Congress Party का इंडिया गडबंदन का समर्थन किया बहुत बहुत धन्यवाद राहुल जी राहुल जी तो यहाँ पीछे खुपी होई है रहुल